नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी Dinesh Bohra. लगातार राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में, खास तौर से पश्चिमी राजस्थान के अलग अलग हिस्सों के अंदर, गांव और ढाणी के अंदर जा रहे हैं और वहां के लोगों की समस्या देख रहे हैं। लोग नेता तो वैसे वोट मांगने के लिए आ जाते हैं और उसके बाद में क्या वादा पूरा करते हैं। ये जो मैं गांव के अंदर खड़ा हूँ, ये चक भैंस का, चक भैंस का गांव है ना, चक भैंस का, जो कि शिव से कितना किलोमीटर दूर है? दस किलोमीटर शिव से दूर है। मतलब आप सोचिए, शिव एक उपखंड मुख्यालय है और उसके बाद में दस किलोमीटर दूर है। यहाँ के लोग जब हम पहुंचे, अभी बीजेपी की एक मीटिंग हुई थी और उसके बाद में मैंने लोगों से बातचीत की तो लोगों ने बताया कि स्कूल का इतना बुरा हाल है कि बच्चे हैं वो, आप देखिए बिल्डिंग नहीं है, इतने सारे बच्चे हैं जो कि सरकारें दावा करती है स्कूल के एजुकेशन को लेकर, और उसकी हकीकत क्या है वो मैं इन बच्चों से पूछूंगा। और बहुत सारी माताएं इस इलाके के अंदर थोड़ी कम बोलती है कैमरे के अंदर, लेकिन उनकी जो पीड़ा थी वो सीधे तौर पर है कि पानी के लिए पचहत्तर साल बाद भी संघर्ष करना पड़ता है। और जो अस्पताल का हाल है वो भी मैं आपको बताऊंगा। शुरुआत करते हैं इन बच्चों से, जो बच्चे भविष्य है देश का, बड़ी उम्मीद है। क्या नाम है आपका?
जोगाराम।
क्या कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
बारहवीं में।
अच्छा, ये कौन सी स्कूल है, क्या स्कूल के अंदर कितने बच्चे हैं, थोड़ा बताओ।
राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय है जो चक भैंसका में है और इसमें दो सौ बच्चे हैं।
अच्छा, दो सौ बच्चे।
हाँ।
टीचर्स कितने हैं?
टीचर्स दस बारह टीचर्स हैं। हाँ हाँ बच्चियाँ भी है।
हाँ, बच्चियां भी है? अच्छा, स्कूल की क्या स्थिति है?
स्कूल की स्थिति है, स्कूल में भवन नहीं है और यहाँ बारिश आती है तब पानी टपकता है स्कूल में और बच्चे बाहर जाते हैं।
हाँ, अच्छा,
और छुट्टी कर देते हैं और पानी कनेक्शन है नहीं, टाँक
नहीं नहीं, एक मिनट भाई साहब, आप प्लीज। स्कूल के अंदर जब बारिश आती है तो छुट्टी करनी पड़ती है।
छुट्टी करनी पड़ती है और पानी टपकता है।
कितने रूम कितने हैं स्कूल के अंदर?
स्कूल के अंदर रूम बारहवीं तक बनी हुई है स्कूल के रूम, अभी तक पाँचवीं तक स्कूल के रूम है।
अच्छा, ऐसा सैंक्शन होगी, आगे बढ़ गई, ऐसा आगे बढ़ी मतलब बिल्डिंग वगैरह नहीं बढ़ी?
बिल्डिंग नहीं बनी।
अच्छा, तो यहाँ पे आपने कभी नेताओं से पूछा नहीं?
हाँ।
वोट मांगने आ रहे अभी नेताओं को कहा कभी?
कहाँ है वो नेता कह के जाते हैं, अखबारों में भी दी दो तीन बार, पर उस समस्या का कोई समाधान नहीं हो रहा है।
हाँ, अच्छा, सरकार क्या लगता है, सरकार क्या स्कूलों को लेकर इतने वादे करती है, शिक्षाओं को लेकर वादे, शिक्षा को लेकर वादा करती है, बच्चियों को लेकर वादा करती है, लगता है हकीकत है कुछ?
नहीं, कुछ हकीकत नहीं है। हाँ।
अच्छा, क्या लग रहा है अगर आपको अच्छी स्कूल मिल जाए, कमरे मिल जाए तो थोड़ा आपका भविष्य सुधर सकता है?
सुधर सकता है, क्यों नहीं सुधर सकता।
अच्छा, क्या लग रहा है और क्या फैसिलिटी होनी चाहिए स्कूल के अंदर?
स्कूल के अंदर लाइब्रेरी होनी चाहिए, लेक्चरर होने चाहिए और अच्छी पढ़ाई होनी चाहिए।
हाँ, अच्छा, टीचर वीचर टाइम पे आते हैं?
हाँ। टीचर टाइम पे आते हैं पर टीचरों की संख्या नहीं।
तो आप लोग फिर अगर स्कूल के अंदर कमरे नहीं है तो बाहर पढ़ते हो, कैसे पढ़ते हो?
बाहर पेड़ों की छाँव में बैठे।
पेड़ों के छायों में पढ़ते हो, हैं?
हाँ हाँ।
तो अभी आपने कभी इन चीजों की शिकायत नहीं की?
की है ना, अखबार में भी दी, पत्रिका में भी अधिकारी से की है, कोई सुनने वाला नहीं है।
अधिकारियों से शिकायत की? अच्छा, कोई सुनने वाला नहीं है? अरे देखिए, आप देखिए क्या हाल है। राजस्थान की सरकार दावा करती है, चाहे मोदी जी दावा करते हैं, लेकिन हकीकत क्या है वो इस बच्चे ने बताई है। बाकी भी लोगों से बातचीत। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुरेश कुमार है,
सुरेश जी, ये जो गांव है इसके अंदर आप बीजेपी से जुड़े हुए हो?
बीजेपी से।
बीजेपी से जुड़े हो। गांव के अंदर क्या इस बार पाँच सालों के अंदर कामकाज हुआ, क्या लग रहा है?
गांव के अंदर तो पाँच साल क्या पिचहत्तर साल से नहीं हुआ।
पिछहत्तर आपकी तो खुद की सरकार थी बीजेपी की, ऐसे क्या कहते हैं?
सही बात है, बीजेपी की सरकार सब नेता वादे करके चले जाते हैं।
हाँ
ठीक है, हमारे गांव में स्कूल जो थी ना, तो पहले पाँचवीं तक थी, पाँचवीं से आठवीं, आठवीं के बाद दसवीं हुई।
हाँ।
जो गहलोत सरकार की योजना थी उसके आधार पर बारहवीं बन गई, क्रमोन्नत होगी, पर उसके अंदर आज भी हालात आप देख लो ना, तो पाँचवीं तक की बिल्डिंग है।
क्रमोन्नत हो गई। अच्छा।
वो पूरे की पूरी जंजर है।
हाँ।
उसके अंदर बच्चे की बैठने की स्थिति आज भी टीचर्स बाहर बिठाते हैं।
हाँ।
उसका कारण ये है कि उसकी पूरी जो ऊपर सीण वगैरह होती है ना, वो पूरी टूट चुकी है।
कहाँ पर है स्कूल, कितनी दूर है?
जस्ट पास में ही है, 500 मीटर।
हाँ।
आप चलो, आपको हकीकत बात बताएंगे।
आप विजिट करो। हाँ हाँ हाँ।
बच्चे आज भी बाहर बैठे हैं। और गांव की मूलभूत सुविधाओं में तो आप देख लो, बिल्कुल अस्पताल है, पर अस्पताल के अंदर मैडम की ट्रांसफर छः महीने हो गए।
हाँ। अस्पताल वगैरह है यहाँ पर? हाँ। तो फिर मैडम, अच्छा मैडम का यहाँ पर किसी कोई बीमार पड़ जाता है, इलाज के लिए कहाँ जाना पड़ता है?
स्कूल के मामले में
शिव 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 से सीधा बाड़मेर।
शिव में कोई ज़्यादा ज़्यादा कोई वहाँ पे व्यवस्था है नहीं।
शिव में कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है ज़्यादा।
वहाँ पे अगर किसी लेडीज़ की सोनियाग्राफी करवानी होती है तो किसी गरीब आदमी को बाढ़ में जाना पड़ता है।
निःशुल्क दवाई मिलती है यहाँ पर?
कुछ नहीं मैडम, कुछ है ही नहीं, मैडम ही नहीं है, निःशुल्क कौन देगा
अच्छा, दवाई तो सरकार तो दावा करती है निःशुल्क दवाई मिलती है।
साहब? वो कागजों में दावा है, हकीकत धरातल पे आप देख लोगे ना।
हाँ। हाँ।
मैं आपको मेरे गांव की बताता हूँ, आप चलो वो एन एम का हॉस्पिटल आके लोक लगा रखा अभी भी।
हाँ।
मैडम की ट्रांसफर छः महीने हो गई।
हाँ।
लेडीजों की सबसे ज़्यादा समस्या रहती है, उनको बाड़मेर तक जाना पड़ता है हर काम काज के लिए।
हाँ।
ठीक है, सबसे बड़ी समस्या लेडीज़ गांव के साधन।
तो अभी अभी जो ये बीजेपी के नेता आए थे, आपने पूछा उनसे कि, कि भाई आपकी सरकार बनेगी, आप हमारा कामकाज करवाओगे कुछ?
देखो, नेताओं तो आते हैं, उनसे काम का बातें करते हैं और काम के वादे करके वो चले जाते हैं। बोलते हैं कि आप हमारे को जीता के भेजो, हम आपका काम करेंगे। पर वो जीतना जीतना करना उनका काम है, बाकी उनके वादे वादों में रहते हैं, वापस पाँच साल में आते हैं।
पानी की समस्या क्या है?
पानी की यहाँ समस्या एसआर बनी हुई है, रेगुलर सप्लाई चालू नहीं है और गांव में कनेक्शन भी नहीं है। सबसे ज़्यादा विकट समस्या हमारे एक तो स्कूल में भवन नहीं है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, उसके द्वारा ग्राम पंचायत द्वारा दो टिन सेट बनाए गए, बच्चे उनमें बैठते हैं। भवन पूर्ण रूप से जर्जर है और एक भवन एमएलए कोटे से दिया हुआ है और एक कोई भोमासा ने दिया है। दो भवन है सिर्फ तैयार और बाकी टिन सेट में बच्चे बैठते हैं। बहुत गंभीर समस्या है।
हम्म, तो कभी आपने नेताओं से या शिकायत नहीं की अधिकारियों से?
बिल, बिल्कुल हमने कई बार अधिकारियों को अवगत करवाया, नेताओं को भी अवगत करवाया और वे इस समस्या का समाधान नहीं हो रहा है। गंभीर समस्या समस्या है और ए एन एम छः महीनों से यहाँ पे नहीं है और पोस्ट खाली है।
हम्म, अभी स्कूल चल रही है क्या अभी इस समय?
अभी चालू
स्कूल अभी चल रही है।
अच्छा चलो अपन एक काम करते हैं, स्कूल चलते हैं और वहां जाकर उसका हाल देखते हैं कि किस तरीके का जो वादा ये लोग जो कह रहे हैं उनका क्या कुछ हकीकत है।
स्कूल चल रही है अभी।
दिनेश कुमार, बाड़मेर।